पांच मार्थ 1966 इस दिन कॉंग्रेस ने मिजोरम में आज सहाए नागरिकों पर अपनी बायु सेना के माध्यम से हमला करवाया था और बाद गंबीर विवाद हुआ था कॉंग्रेस वाले जवाब दे क्या वो किसी दूसरे देश की वायु सेना थी क्या क्या मिजोरम के लोग मेरे देश के नागरिक नहीं थे क्या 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 उनकी सुरक्षा ये भारत सरकार की जिम्मेवारी ठीक नहीं थी पांच मार्थ 1966 इ निर्दोस नागरी को पर हबला करवाया है और मानियत देख जी आज भी मिजोरम में पांच मार्च को आज भी पूरा मिजोरम शोक मनाता है उस दर्द को मिजोरम भूलनी पा रहा है कभी इन्होंने महरम लगाने की कोशिश नहीं किये खाओ भरने का प्रयास तक नहीं किया है कभी उनको इसका दुख नहीं हुआ है और कॉंग्रेस ने इस सज को देश के सामने चिपाया है दोस्तों ये सत्य देश से उन्होंने चिपाया है क्या अपने ही देश में भायु सेना से हमला करवाना कौन था हुँ समाएं इंद्रा गांधी अकाल सक्त पर हमला हुआ है तो अजबी भी हमारी स्मृति में है उनको मिजोरम में उसके पहले यादत लग गई थी और इसलिए अकाल तक पर हमला कर दे तक वो पहुचे थी मेरे ही देश में और यहां में उपदेद दे रहे हैं अधनिय देख जी नौर्सिश में वहां के लोगों के विश्वास की इनों ने हत्या किये वो घाव किसे ने किसी समस्या के रूप में उभर करके आते हैं उन्हीं के कार्णा में है अधनिय जी मैं दूसरी घटना के बढ़न करना चाहता हूं और वो घटना है 1962 1962 का वो खौपनाक रेडियो प्रसारण आज भी शूल की तरह दौर से इसके लोगों को चूब रहा है पंडित मेरु ने 1962 में जब देश के उपर चाहिना का हमला चल रहा था देश के हर कौने में लोग अपनी रक्षा के लिए भारत से अप्रिक्षा करके बैटे थे उनको कोई मदद मिलेगी उनकी जान माल की रक्षा होगी देश बच जाएगा लोग अपने हादनों से लड़ाई लेंडे के लिए मादान में उत्रे हुए थे ऐसी विकटगड़ी में दिल्ली के शाषन पर बैटे हुए और उस समय पर एक मातर जो नेता हुआ करते थे पंडित नहरून ने रेडियो पर क्या कहा था उन्होंने कहा था यह हाल करके रखता था उन्होंने वो प्रशारा आज भी असम के लोगों के लिए एक नस्तर की तरह चूपता रहता है और किस प्रकार थे उस समय नहरू जी ने उन्हें अपने भाग्ये पर छोड़ जीने के लिए मजबूर कर दिया था यह हमसे हिसाब मांग रहे है अधर नियदक जी यहाँ चले गए लोईयाबादी यह उन्डुकों में भी सुनाना चाहता था जो लोग अपने आपको लोहियाब जी का बारिश कहते है और जो कल सदन में बड़े उचल उचल करके बोल रहे था हाथ लंबे चोड़े करनी के कोशिच कर रहे था लोहियाब जीने नेरु जी पर गंबीर आरोप लगाया था और लोहियाब जी ने कहा था और वारोप था कि जान बुझकर नेरु जी नौर्थ इसका विकास नहीं कर रहे जान बुझकर के नहीं कर रहे था और लोहियाब जी के शब्दत है ये कितनी लापरवाई वाली और कितनी खतरनाग बात है लोहियाब जी के शब्दत है ये कितनी लापरवाई लापरवाई वाली और कितनी खतरनाग बात है तीस हजार स्क्वेयर मिल से बड़े छेत्र को एक कोल्ड स्टोरेज में बंद करके उसे हर तरह के विकास से बंचित कर दिया गया है ये लोहिया जिने नहरु पर आरोप लगाया था कि नौर्द इसके लिए तुम्हारा रविया क्या है ये कहा था नौर्द इसके लोगों के रुदय को उनकी भावनाओं को आपने कभी समझने की कोशिस ने किये